नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का Gyanarth Academy के यूट्यूब चैनल पर। आज अभी अभी रात्रि 10 बजे जो है एक खबर आई। खबर क्या आई कि पीटीटी की जो ऑफिशियल आंसर की है वो जारी कर दी गई। तो हमने जब इसकी वेबसाइट पे गए तो यहाँ निश्चित रूप से आंसर की का ऑप्शन खुला और आंसर की के ऑप्शन में ये आपको सामने दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है कि चार वर्षीय की अलग की गई है, दो वर्षीय की अलग की गई है। किस प्रकार से दिखाई देता है ये देखिए, आपके सामने खुलकर आ गई है। तो निश्चित ही आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि अभी तक आपने आंसर की डाउनलोड नहीं की है और आपसे अगर इस वेबसाइट से डाउनलोड नहीं हो रही है तो चिंता लेने की आवश्यकता नहीं है। इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे हमारे टेलीग्राम का लिंक है, जिसमें कि उस चैनल पर हमने ये आंसर की आपको उपलब्ध करा दी है, तो आप वहां जाके आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप आपके नंबर लिखना न भूले कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, ताकि हम ये आपको बता सकें कि क्या आपके नजदीकी कॉलेज आपको उपलब्ध हो जाएगा। और जिले का नाम जरूर लिखिएगा ताकि उस जिले में हम ये बता सकते हैं आपको कि किस स्तर पर आपको जो है कॉलेज उपलब्ध हो जाएगी। तो निश्चित ही ये मान के चलिएगा कि जल्द ही जल्द ही जो है आपको जो है कॉलेजें अलॉट होने की प्रक्रिया जो है, काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट होने वाली है। चलिए हम जीके वाली जो आंसर की हमने डिस्कस की थी आप लोगों के साथ, आप सभी मित्रों के साथ, उसको दोबारा डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या बोर्ड ने जो आंसर माने हैं उसमें कुछ चेंजेस हुए हैं या नहीं हुए। तो ये दो ईयर वाली जो आप मेरे सामने आंसर की है उसको देख लेते हैं। चलिए देखते हैं जीके वाले पोर्शन का। सबसे पहले प्रश्न की बात करें तो प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो जली हुई ईंटें बिल्कुल सही है, जो हमने आपको बताया था सौ परसेंट सही है। इसके अतिरिक्त भारताचार्य के नाम से अभिनव भारताचार्य राणा कुंभा को माना जाता था। अगले प्रश्न की ओर देख लें। अगला प्रश्न है कि ब्राह्मण ग्रंथ कर्मकांड से संबंधित है। अगस्त प्रस्ताव के लिए नया संविधान बनाने के लिए प्रतिनिधित्व भारतीय निकाय की स्थापना, इसका सही आंसर माना गया। अजंता की गुफाओं के लिए जो सही आंसर माना गया है वो माना गया जातक कथाएं। स्वतंत्रता सेनानी सूरजमल बसानिया बिल्कुल बांसवाड़ा से, ये हमने बताया था आपको आंसर। नौ एक सौ नौ की बात करें तो सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश बिल्कुल इसका सही आंसर है। और इलाहाबाद का अशोक स्तंभ किसके शासनकाल में? तो समुद्रगुप्त के शासनकाल में, जिसको हम भारत का नेपोलियन भी कहते हैं। और दक्षिण भारत के शक्तिशाली परिदृश्य क्या कहलाते हैं? गोपुरम कहलाते हैं। इसी प्रकार से दस हजार फीट ऊंची सबसे लंबी सुरंग, जिसको हम अटल अटल टनल के नाम से भी जानते हैं, अटल टनल के नाम से भी जानते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग तीन लेह मनाली राजमार्ग के ऊपर स्थित है। इसके अतिरिक्त बात करें हम लोग, इसके अतिरिक्त बात करें हम लोग कि भारतीय जो अरब सागर है उसके द्वीप की विशेषता क्या है कि सभी द्वीप जो प्रवाल मूल के मतलब कोरल द्वीप है। क्या है? कोरल द्वीप है। कोरल द्वीप का अर्थ ही हो गया जो मूंगे की चट्टान है उससे बने हुए हैं। अगले अहोम जनजाति जो है म्यांमार में पाई जाती है। पहली भारतीय अंतरिक्ष महिला यात्री कल्पना चावला थी।
और बात करें अगले प्रश्न की और कि कौन सी गर्म हवाएं हैं जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के मध्य सूक्ष्म गर्म हवाओं के रूप में जानी जाती है, लू जानी जाती है। इसके अतिरिक्त विश्व में प्रथम स्थान या सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? भारत। दालों का है, बिल्कुल सही आंसर है। इसके अतिरिक्त प्रश्न की बात करें कि कार्यवाहक राष्ट्रपति नहीं बना तो जाकिर हुसैन जो है वो कार्यवाहक राष्ट्रपति नहीं बने। Old grand lady Aruna Asaf Ali को जाना जाता है। इसके अतिरिक्त यूरेनियम के विशाल भंडार तुमलापल्ले जो कि आंध्र प्रदेश में है। Birdman of India Salim Ali, waterman of India Rajendra Singh जो दूसरे प्रश्न पत्र में है। बात करते हैं अगला कि 2021 के क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा वन क्षेत्र है मध्य प्रदेश का है। अमजद अली सरोद वाद्य यंत्र बड़ा बजाते हैं, बिल्कुल सही माना आंसर। अगले प्रश्न की बात करें तो यामिनी कृष्णमूर्ति भारतीय भारतनाट्यम के तर भारतनाट्यम की है और रामसर साइट जो है आर्द्रभूमि के संरक्षण के लिए है। इसी के अलावा फ्लाइंग सीट जो है मिल्खा सिंह को कहा जाता है। पहला नोबेल पुरस्कार सीवी रमन को मिला था। और जो ऐसा कौन सा अधिनियम है जो भूमि और अन्य संसाधनों पर जंगल पर रहने वाले समुदाय का अधिकार बताता है? तो वन अधिकार अधिनियम एफ आर ए 2006 जो है इसके तहत लागू किया गया है। शेक्सपियर किसे कहा जाता है भारत का? तो महाकवि कालिदास को शेक्सपियर किया जाता है। ओजोन पर संरक्षण के लिए वियना सम्मेलन हुआ था। क्योटो प्रोटोकॉल जो है वो ग्रीन हाउस की कटौती और मानव जनित स्रोतों को नियंत्रित करने के लिए हुआ था। बात करते हैं जल कौन सी गैस को भारत भारत सरकार द्वारा प्रदूषण निवारण प्रदूषण नियंत्रण अभियान द्वारा निश्चित सीमा से अधिक जारी करने की अनुमति नहीं है, तो वो है सल्फर डाइऑक्साइड। नमामि गंगे परियोजना के तहत ये तीनों मल उपचार, रिवर फ्रंट और रिवर सतह की सफाई जो है तीनों कार्य किए जा रहे हैं, तो डी ऑप्शन इसका सही माना है। अगले प्रश्न की बात कर ले तो कौन सी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में चंबल नदी गिरती है और जो जलवायु परिवर्तन से वनों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है कि जंगल की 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 आग और कीट प्रकोप में वृद्धि होगी। इसका सही आंसर यही हमने बताया था आपको। 99% वही प्रश्न है, वही आंसर है जो हमने आपको बताए थे। आगे बात करें कि अम्लीय वर्षा को संगमरमर के लिए संगमरमर कैंसर की उपमा दी जाती है। कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ के अंदर है। बात करते हैं कौन सा जो किला है वो यूनेस्को की सूची में शामिल नहीं है, तो वो है बीकानेर का किला। राजस्थान पर्यटन की टैगलाइन जो इनक्रेडिबल स्टेट ऑफ इंडिया, ये इसकी टैगलाइन है राजस्थान की पर्यटन विभाग की। बात करते हैं राजस्थान का राज्य नृत्य घूमर है और खातौली का युद्ध राणा संगा और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ और तेजाजी का मेला बिल्कुल हमारे नोट्स में से आया ये परबतसर, बिल्कुल सही आंसर है। राजस्थान की जो है कला थेवा कला के नाम से जाना जाता है, जो मीनाकारी है कांच के ऊपर सूक्ष्म स्वर्ण मीनाकारी को हम बात करते हैं। आयुष मंत्रालय नई दिल्ली में वैश्विक सम्मेलन आयोजित हुआ। राजस्थान जो है सौर प्रतिष्ठानों से 10 गीगावाट की क्षमता को पार कर चुका है। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं हम लोग।
नया हवाई अड्डा शिवमोगा बनाया गया है और स्पोर्ट्स फॉर ऑल जो है वो खेलो इंडिया का स्पॉन्सर है। बात करते हैं आगे, फेडरल कॉर्पोरेट टैक्स किस देश द्वारा? संयुक्त राज्य अमीरात द्वारा लगाया गया। हम रक्षा करते हैं, वीर प्रोटेक्ट जो है वो भारतीय तट रक्षक दल की टैगलाइन है। बात करते हैं जी ट्वेंटी का पांचवा आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन का मेजबान कौन बनेगा? कुआलालंपुर बनेगा। बात करते हैं उड़ान योजना नैपकिन के तहत, सैनिटरी नैपकिन जो बालिका और महिलाओं को बांटे जाते हैं उड़ान योजना के तहत बांटे जाते हैं। और टी एल एम एल ए मतलब टाटा, टाटा ग्रुप और मार्टिन ग्रुप जो यूएसए, यूएसए मतलब अमेरिका का है, अमेरिका का जो मार्टिन ग्रुप है उसके बीच, अमेरिका का जो मार्टिन ग्रुप है इनके बीच एक समझौता संयुक्त उद्यम स्थापित किया गया है। तो ये आपके सामने 50 जीके के प्रश्न हुए। इसके अतिरिक्त में जो दूसरा पोर्शन है जीके का, जो हमारी दूसरी, दूसरी जो की है, 4 साल वाली जो की है, उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। चलिए चर्चा करते हैं हम लोग 150वें प्रश्न से चलेंगे कि किस देश में उच्चायोग ने भारतीय कारगिल परियोजना के तहत सरकारी अनुदान प्राप्त दिया है? तो वो दिया है ऑस्ट्रेलिया द्वारा सरकारी अनुदान दिया गया है। और अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष किसके द्वारा प्रस्ताव रखा गया था यूएनओ में? तो भारत के द्वारा प्रस्ताव रखा गया था। तो इसके दो आंसर सही हो गए। किस फिल्म को जो लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर मिला है? तो मिला है एलिफेंट विस्पर्स को, बिल्कुल एलिफेंट विस्पर्स को मिला है। अगले प्रश्न की बात कर लें हम लोग जी ट्वेंटी की स्पेस इकोनॉमी लीडर्स की मीटिंग। देखिए शिलोंग में भी स्पेस इकोनॉमी से रिलेटेड मीटिंग हुई है, और जब बात करते हैं लीडर्स की मीटिंग तो वो हुई है बेंगलुरु में। कहाँ हुई है? बेंगलुरु में ये मीटिंग हुई है। अगले प्रश्न की बात करें, बिल्कुल सही माना है जल मेट्रो। अब देखो यहाँ बात करते हैं जल ट्रेन की, अंडर वाटर ट्रेन की बात करें तो, तो कोलकाता आएगा, और बात करें जल मेट्रो तो उसका सही आंसर है कोची। उसका सही आंसर क्या है? कोची। राहत बजट ये हमारे नोट्स में से आया है, बिल्कुल बजट, राहत बजट जो है वो हमारे बजट 2023 राजस्थान की टैगलाइन है, उसका मुख्य बिंदु है। बात करते हैं अगले कि कौन सा जो है ईओएमआई की इंडिया की 2022 की रिपोर्ट में सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया, तो वो किया है पुणे ने। किसने किया है? पुणे ने। इसके अतिरिक्त दुबई में वैश्विक शिक्षा प्रदर्शनी में किस देश का मंडप पवेलियन का उद्घाटन किया गया? तो वो भारत के, भारत के पवेलियन का उद्घाटन किया गया। अगले प्रश्न की बात कर लें हम लोग, अगले प्रश्न की बात कर लें तो है राजस्थान के प्रथम राज्यपाल, बिल्कुल गुरुमुख निहाल सिंह थे। सीवी रमन किस शहर में गौरव का द्वीप आइसलैंड ऑफ ग्लोरी कहा था? वो कहा था जयपुर को। बात करते हैं जोधपुर क्षेत्र में जो भूमिगत बावड़ियां उनको हम झालरा के नाम से जानते हैं। राजस्थान की लोकसभा की सीटें 25 है, बिल्कुल बिल्कुल। राणा प्रताप सागर की जो क्षमता है, स्थापित क्षमता जो है वो एक सौ बहत्तर मेगावाट है, बिल्कुल। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना वर्धा में हुई।
बात करते हैं राजस्थान में कौन सा नृत्य यूनेस्को का अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में शामिल किया है, तो कालबेलिया नृत्य को किया है। गुलाबो बाई जो है इसकी प्रमुख नृत्यांगना है जो पुष्कर अजमेर से आती है। चौरासी खंभों की छतरी जो है वो बूंदी में है, बिल्कुल चौरासी खंभों की छतरी कहाँ है? बूंदी में है। अगले प्रश्न की बात कर लें, अगले प्रश्न की बात कर लें तो है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 आलेखुन अंबा के लेखक कौन है? तो है कमल रंगा, बिल्कुल सही आंसर है। और है सेवा नियोजित महिला सिंह सेवा, सेवा का नाम बताइए जिन्हें पद्म भूषण दिया गया है, तो दिया गया है इलाबेन भट्ट को पद्म भूषण दिया गया है, बिल्कुल सही माना आंसर। आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, बिल्कुल। <clears throat> Fibre optics के जनक किसे कहा जाता है? फाइबर ऑप्टिक्स के जनक नरेंद्र एस कृपलानी को कहा जाता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर कि भारत के पहले व्यक्ति जिन्हें प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार मिला, तो बी वी दोषी को जो है ये पुरस्कार मिला। और जो है अगला प्रश्न क्या है कि ट्रस्ट विथ डेस्टिनी जो है वो किसके द्वारा भाषण दिया गया? तो हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा भारत की आजादी पर दिया जाने वाला भाषण था। ये बहुत फेमस भाषण है। बात करते हैं अरुणा साईराम किसके लिए Chevalier Ordre des Arts and Dress पुरस्कार जो है फ्रांस की सरकार का सर्वोच्च सम्मान जो है वो अरुणा साईराम को दिया गया। बिल्कुल सही आंसर है इसका। आगे बढ़ जाते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। तो बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला अरुंधति रॉय, बिल्कुल United Nation Framework Convention on Climate Change U U N F C C का पूरा नाम है United Nation Framework Convention on Climate Change, इसका पूरा सही नाम है। आगे बढ़ जाते हैं अगले प्रश्न की ओर कि अकबर अली अकबर खान जो है वो सरोद सरोद वाद्य यंत्र से संबंधित है। कौन से से? सरोद। अच्छा, ये वाला प्रश्न मैंने आपको कहा था कि देखना है कि इसका आंसर क्या होता है, बिल्कुल सही माना है क्योंकि धाराएं नहीं हो सकता, इनमें से कोई नहीं हो सकता, और प्रकाश को नहीं रोकती है जो है कार्बन डाइऑक्साइड, और ये किसको रोकती है? गर्मी को। सूर्य से आने वाली लघु तरंगों को तो आने देती है सीओ टू, सीओ टू, परंतु वापस जब ये दीर्घ तरंगों के रूप में जाती है, दीर्घ तरंगों के रूप में जाती है तब इसको रोक लेती है, इसलिए हम कहते हैं कि ये गर्मी को रोकती है। इस, इस परत को हम पृथ्वी का कंबल के नाम से भी जानते हैं। बिल्कुल ये वापस आ गया वाटरमैन ऑफ इंडिया, बिल्कुल राजेंद्र सिंह मैंने आपको बताया था। Birdman of India Salim Ali. बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर। बचेंद्री पाल की जो है किस पर ध्यान केंद्रित कराने का अनूठा अभियान चलाया, तो वो साहस की भावना, सही आंसर है, बिल्कुल सही, साहस की भावना सही माना है यूनिवर्सिटी ने। अगले प्रश्न की तरफ चले जाएं तो शीत मरुस्थल जीवमंडल रिजर्व हिमाचल प्रदेश में, बिल्कुल आज भी खड़े हैं तालाब, अनुपम मिश्र की पुस्तक है, बिल्कुल सही है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की ओर कि वन मंत्रालय द्वारा पहला समुद्री पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया है, कच्छ की खाड़ी इसका सही आंसर है। भूजल प्रदूषण के लिए फ्लोराइड सबसे ज्यादा जिम्मेदार माना जाता है विभिन्न राज्यों में भारत के। बात करते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर कि जैव ईंधन में अल्कोहल के तो मेथनॉल और एथेनॉल जो है वो मिलाया जाता है। एक अल्कोहल के दोनों ही रूप जो है इसमें जैव ईंधन में मिलाए जाते हैं। तो और खनिजों का मानचित्र अवशोषण के लिए कौन सी सरकारी संस्था जिम्मेदार है? तो वह है भारतीय भू सर्वेक्षण विभाग, भू वैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग जो है वो इसकी प्रमुख संस्था है जो खनिजों का जो है वो अन्वेषण या खोज करती है। बात करते हैं पीट मिट्टी मतलब दलदली मिट्टी, हमने बात की थी दलदली मिट्टी की। आपने अगर पूर्व वाला वीडियो देखा हो तो उसमें पूरा समझाया था मैंने। और ये कहाँ मिलती है? उड़ीसा के तट पर मिलती है। कहाँ मिलती है? उड़ीसा के तट पर। ओंकारेश्वर परियोजना जो है वो नर्मदा नदी पर है, बिल्कुल सही आंसर है, नर्मदा नदी पर है। बात करते हैं अगले, जमशेदपुर का पूर्व नाम साकची गांव। साकची गांव जो है जमशेदपुर का पूर्व नाम था, बिल्कुल। और भारत को उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है? क्षेत्र जो है वो बहुत बड़ा क्षेत्र है, विशाल आकार है, इसके कारण उसको उपमहाद्वीप कहा जाता है। इसके अतिरिक्त इस प्रश्न में जो ये साक्षरता दर दी गई है देखिए 7.6, जबकि यह है इकहत्तर पॉइंट छह प्रतिशत है। तो निश्चित रूप से कोई भी राज्य ऐसा नहीं है भारत का जिसकी जो साक्षरता हो सात प्रतिशत हो। तो इसका गलत आंसर और यही इसका सही आंसर होगा। इन तीनों में से, चारों में से यही गलत है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तांबे के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? तांबे के लिए। तो जरूर बिल्कुल आप सभी को पता होगा, सतलुज व काली नदियों के मध्य जो हिमालय का भाग है उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं कुमाऊं हिमालय। और ये सबसे ऊंचा भाग है पूरे हिमालय का। सबसे ऊंचा भाग कौन सा है? कुमाऊं। ऊंचा भाग कौन सा है? कुमाऊं हिमालय। इसको हम नेपाल वाला जो हिस्सा है वो इसके अंतर्गत आता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ जाएं। अगला प्रश्न हमें क्या कहता है कि कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन हुआ था तो जवाहरलाल नेहरू उसमें क्या चुने गए थे? अध्यक्ष चुने गए थे। बात करते हैं ऋग्वेद में एक हजार स्रोतों को, और स्रोतों को क्या कहते हैं? सूक्त कहते हैं। क्या कहते हैं? सूक्त कहते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ जाएं तो निम्नलिखित भारतीय इतिहास का गुप्त युग किससे संबंधित है? तो आर्यभट्ट का, आर्यभट्ट का भारतीय खगोल विज्ञान का महत्वपूर्ण योगदान है गुप्त युग के अंतर्गत। आलमगीर नामा किसके लिए? औरंगजेब के शासन के लिए कहा जाता है। बात करते हैं चंपा किसकी राजधानी थी? तो चंपा जो राजधानी थी वो थी अंग राज्य की। बात करते हैं भारत माता का पहला चित्र किसने बनाया? अबिंद्रनाथ टैगोर ने भारत माता का पहला चित्र बनाया। तो आगे जो हमारा अंतिम प्रश्न है वो ये है कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक सदस्य कौन थे, अध्यक्ष कौन थे, संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे आचार्य नरेंद्र देव इसके अध्यक्ष थे। और शक्तिशाली चोल शासक कौन था? तो वो था राजराज प्रथम जो है। तो ये हमने दोनों पेपरों की जो जीके वाली, जीके वाली की है उसको हमने सॉल्व किया। बाकी की आप डाउनलोड करके चेक कीजिए, अपने नंबर कितने बन रहे हैं हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए, ताकि हम आपको बता सकें कि आपके नजदीकी कॉलेज जो है आपको मिलने वाला है या नहीं है। इसके अतिरिक्त पीटीटी से संबंधित कोई भी प्रश्न अगर आपको पूछना है तो हमारा कमेंट बॉक्स आपके लिए हमेशा खुला है, हम तुरंत उसमें आपको जवाब देने की कोशिश करेंगे।
फिर बता देता हूं कहां से डाउनलोड करनी है। ggtu की वेबसाइट पे जाइएगा, ggtu की वेबसाइट पे जाइएगा, यहाँ ptet answer key आएगा, फिर उसके बाद ये खुलेगा और यहाँ व्यू में जाएंगे तो वो आपकी डाउनलोड हो जाएगी। और अगर आपको और तेजी से डाउनलोड करना है, हमारे Gyanarth Academy के जो टेलीग्राम पेज है उस पर जाइए, उस पर आपको पहले से डाउनलोड ये मिलेगी और वहां से आप डाउनलोड करके अपनी की को चेक कर सकते हैं। निश्चित ही सभी लोगों ने बहुत अच्छा एग्जाम दिया, पेपर स्तरीय था, तो निश्चित रूप से जो कट ऑफ है या हम कहें नंबर जो है वो कम आएंगे और आपको जो कॉलेज मिलेगी उसकी कट ऑफ जो है वो कम रहने वाली है। तो चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, पूर्व वर्षों से निश्चित रूप से आपकी जो कट ऑफ है वो कम आने वाली है। इसके अतिरिक्त मैं आपको बता दूं कि हमारा Gyanarth Academy का यूट्यूब पेज जिस पर आप हैं वो तो निश्चित रूप से है ही, तो आप उसको सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अतिरिक्त हमारा जो हमारा जो ऐप है वो Gyanarth Academy का गूगल प्ले स्टोर पर आपको इस नाम से, Gyanarth Academy के नाम से ये हमारा लोगो है, उसके नाम से आपको उपलब्ध हो जाएगा। तो तुरंत जाइए, डाउनलोड कीजिए, क्योंकि वहां पर बहुत सारे कोर्स जो है वो लाइव हो चुके हैं और साथ ही हम फ्री मटेरियल भी रोजाना अपडेट कर रहे हैं। तो निश्चित ही आज के लिए इतना ही। जय हिंद साथियों, लगे रहे तैयारी में, सफलता जो है बिल्कुल आपके नजदीक आकर खड़ी होने वाली है, तो निश्चित ही तैयारी करते रहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।